जय हिंद दोस्तों, अगर आप एक विद्यार्थी हैं या आपके घर में कोई विद्यार्थी है तो आज की तारीख 22 जनवरी 2022 को स्वर्णिम अक्षरों में लिख लीजिए, दीवालों पे कहीं चुनवा दीजिए, हो सके तो हाथों पे टैटू बनवा लीजिए, कहीं आज का ये ऐतिहासिक दिन आप भूल ना जाएं, क्योंकि आज सिस्टम ने, शिक्षा व्यवस्था ने आपके बच्चों के ऊपर उपकार कर दिया, परोपकार कर दिया, एहसान कर दिया, एहसान के तले दबा दिया है आपको, आपके बच्चों को मौत के मुंह से खींच लिया, आपके बच्चों को मरने से बचा लिया। दो मुख्य खबरें आज की मैं दिखाता हूं आपको। आइए पहले उन खबरों को देखते हैं, फिर बात करते हैं कि मैं ये क्यों कह रहा हूं और इतना बड़ा एहसान सरकार ने और प्रशासन ने कैसे किया हमारे ऊपर। तो पहली खबर पे नजर डालते हैं दोस्तों।
कोरोना को लेकर एक बड़ी खबर आ रही है उत्तर प्रदेश से। अधिकारियों ने ये निर्णय लिया है कि 30 जनवरी तक पूरे प्रदेश में स्कूल और कॉलेज बंद रहेंगे, ऑनलाइन क्लासेस जारी रहेंगी। विद्या 30 जनवरी तक सारे स्कूल और कॉलेज बंद रहेंगे उत्तर प्रदेश में, क्योंकि कोरोना के मामले लगातार उत्तर प्रदेश में भी बढ़ते नजर आ रहे हैं। और।
तो ये थी आपकी पहली खबर जहां पे प्रशासन ने उत्तर प्रदेश में 30 जनवरी तक स्कूल्स को बंद कर दिए, यानी कि ऑफलाइन क्लासेस नहीं चलेंगी। और ये बात केवल स्कूल्स की नहीं है, कई विश्वविद्यालयों ने अपने सेमेस्टर की परीक्षाएं रद्द कर दी, अपने विश्वविद्यालय पे ताले लगा दिए, बंद कर दिए, ऑफलाइन कार्य वहां पे नहीं होगा। अब आइए बात करते हैं दूसरी खबर की। वहीं दूसरी खबर देख लीजिए जो आज पूरे दिन मीडिया की हेडलाइन बनी रही और पूरे दिन इसी चीजों पे चर्चा हुई। आप वो दूसरी खबर देख लीजिए।
और आज से गृह मंत्री अमित शाह पश्चिमी यूपी से कैंपेन शुरू करने वाले हैं। कैराना में डोर टू डोर कैंपेन की शुरुआत करेंगे, लोग घर घर जाएंगे, मुलाकात करेंगे, बात करेंगे।
इसलिए अमित शाह ने अपने डोर टू डोर कैंपेन के लिए कैराना को चुना है। आप लाइव आपको हालात दिखा रहे हैं और बता रहे हैं तस्वीरों के जरिए। पवन।
तो दूसरी खबर में देश के गृह मंत्री माननीय Amit Shah ji door to door campaign कर रहे हैं। बिल्कुल आप देख सकते हैं कि किस प्रकार से पीपीई किट में मास्क और सैनिटाइजर बांट रहे हैं पूरे सोशल डिस्टेंसिंग के साथ। अब मुझे एक लॉजिक नहीं समझ में आती, अगर आप मान्यवर मुझे समझा सकते हैं तो प्लीज मुझे समझा दीजिए कि ये कौन सा कोरोना है, कौन सा कोविड है कि बच्चों के स्कूल जाने से ही फैलेगा, इस तरह के कैंपेन करने से नहीं फैलेगा। ये कौन से सिस्टम व्यवस्था अपनी कौन सी आंखों से देख रही है कि बच्चों के स्कूल जाने से ही कोविड होगा, इस तरह के कैंपेन से कोविड कुछ नहीं होगा। यहां बात किसी पार्टी की नहीं है, किसी पार्टी के उम्मीदवार की नहीं है, किसी राजनीतिक पार्टी की नहीं है। यहां बात एक इंसानियत है कि मिडिल क्लास फैमिली के दर्द की है कि वह मिडिल क्लास फैमिली जहां आज महामारी के दौर में एक एक रुपए मेहनत से कमाता है, आज नौकरियों का यह हाल है कि कंपनियां जो दस हजार का काम करती हैं उन्हें दस रुपए देती हैं, बाकी इंप्लॉयज को बाहर कर देती हैं। आज व्यापारियों का यह हाल है कि जहां पे कस्टमर सौ रुपए खर्च करने हैं वहां दस रुपए खर्च करता है। व्यापारी अपने दुकान का किराया और बिजली का बिल निकाल ले, यही बड़ी बात है। इस भरे महामारी में एक मिडिल क्लास फैमिली अपने बच्चों की स्कूल फीस भरता है, ट्यूशन फीस भरता है, उनके लिए एक सेपरेट मोबाइल खरीदता है, उसमें नेट का रिचार्ज कराता है, और हमें आके इस दिन का इंतजार होता है कि कब स्कूल्स खुलेंगे, और फिर हमें ये न्यूज़ मिलता है कि स्कूल्स बंद कर दिए गए। और फिर उसी दिन हमें ये न्यूज़ दिखाया जाता है कि किस प्रकार से कोई राजनीतिक पार्टी डोर टू डोर कैंपेन करती है, राजनीतिक पार्टियां अपनी रैलीज करती हैं, राजनीतिक पार्टियां अपने चुनाव का प्रचार करती हैं। देश में कोरोना का दस्तक दिए लगभग दो साल होने वाले हैं और इन दो सालों में सब कुछ संभव हो सका है। कई चुनाव हो गए, कई मुख्यमंत्री हो गए, कई मंत्री हो गए, प्रधानी तक का चुनाव हो गया। अगर कुछ चीज़ें नहीं सुधर पाई हैं तो वो है शिक्षा व्यवस्था। मुझे तो ताज्जुब होता है और मुझे अफसोस होता है कि किस प्रकार इतनी मेहनत से पैसे कमा के मिडिल क्लास फैमिली बच्चों के शिक्षा व्यवस्था में खर्च करता है और हमें अंततः ये सुनने को मिलता है कि आपको दर्द नहीं होता। थोड़ी सी राजनीतिक पार्टियों से उठ के सोचिए, सबको कोई ना कोई पार्टी पसंद है, मुझे कोई पार्टी पसंद होगी, आपको कोई पार्टी पसंद होगी, लेकिन क्या मतलब है उस पार्टी के प्रेम में हम इतने डूब जाएं कि हम शिक्षा व्यवस्था पे बात ना करें। तो फिर क्यों कहा जाता था कि education is the most powerful weapon to change the society? अगर शिक्षा ही इतना मजबूत हथियार है, इतना ही मजबूत हथियार है कि पूरी समाज को बदल सकता है, तो आज क्यों शिक्षा व्यवस्था लचर है और शिक्षार्थी इतने लाचार? लेकिन खैर, कौन बात करे शिक्षा व्यवस्था पे, कोई नहीं, क्योंकि सबको राजनीति की पड़ी है, सबको बसपा, कांग्रेस, भाजपा, सपा और आम आदमी पार्टी में बस राजनीति की शायद सब कुछ है, शिक्षा व्यवस्था कुछ नहीं। जो चुनाव कल होना है वो हो जाएगा, जिस पार्टी को कल जीतना है वो जीत जाएगा, लेकिन ये जो समय बीत जा रहा है आपके बच्चों का वो कभी वापस नहीं आएगा। इसलिए इस video को खत्म करता हूं एक रिक्वेस्ट के साथ। मेरा कोई मकसद नहीं था कि किसी राजनीतिक पार्टी को मैं टारगेट करूं और मैं आपसे कहूं कि फला पार्टी को वोट दीजिए और फला पार्टी को वोट मत दीजिए। ये आपका पर्सनल निर्णय है और आप अपने व्यक्तिगत निर्णय पर आप जिसे चाहें वोट दीजिए। मगर इस video के अंततः मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करता हूं, खासतौर पर उन अभिभावकों से, अपने पेरेंट्स से रिक्वेस्ट करता हूं जो अपने बच्चों को कहीं ना कहीं पढ़ा रहे हैं। ये समाज, ये शिक्षा व्यवस्था, ये सिस्टम आपके बच्चों के साथ कुछ भला नहीं करने वाला। मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि जहां आप इतनी मेहनत करके अपने पैसे खर्च कर रहे हैं, प्लीज़ पैसे के साथ साथ आप अपना पर्सनल समय खर्च करिए, अपने बच्चों को खुद पढ़ाइए, क्योंकि इस सिस्टम के भरोसे रहेंगे तो आपका बस समय और पैसा बर्बाद होगा, आपके बच्चे कभी नहीं पढ़ पाएंगे। और ख़ास तौर पे रिक्वेस्ट उन विद्यार्थियों से है, ज़रा देखो कि कैसे तुम्हारे माँ बाप पैसे मेहनत से कमा के तुम्हारी पढ़ाई पे खर्च कर रहे हैं। उस पैसे को सार्थक बनाओ, उस पैसे को सही बनाओ और उस पैसे को बर्बाद ना होने दो। इससे ज़्यादा कुछ नहीं कहना मुझे, ख़त्म करते हैं इस video को। एक छोटी सी दर्द थी जो मुझसे रहा नहीं गया और मैंने video बना के यहाँ पे शेयर कर दिया। अगर चीज़ें आपको महसूस हुई हो, चीज़ें आपको अच्छी लगी हो और तो आवाज़ में आवाज़ मिलाइए, लाइक कर लीजिए और चैनल को अगर अभी तक आप जुड़े नहीं है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और अन्य लोगों तक पहुंचा दीजिए और बता दीजिए कि इस सिस्टम से आपको खुद लड़ना है, अपने बच्चों की चिंता खुद करनी है, अपने बच्चों को खुद पढ़ाना है। खत्म करते हैं इस video को। जय हिंद, जय भारत।